उत्तर प्रदेश सरकार ने PCS मेंस परीक्षा से ऑप्शनल विषय की अनिवार्यता को खत्म कर दिया है। इसके स्थान पर यूपी से जुड़े हुए सामान्य ज्ञान के दो प्रश्न पत्र जोड़े हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि इस बदलाव से प्रदेश के प्रतियोगी छात्रों की PCS अफसर बनने की राह पहले की तुलना में आसान हो जाएगी। ऐसा इसलिए क्योंकि यूपी आधारित दो नए प्रश्न पत्र होने के बाद अब संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा परीक्षा यानी आईएएस देने वाले अभ्यर्थियों की संख्या में कमी होने का अनुमान है। अभी तक PCS और सिविल सेवा की मुख्य परीक्षा में एक एक वैकल्पिक विषय की परीक्षा होती थी। एक तरीके से दोनों का सिलेबस और पैटर्न लगभग समान था। इस कारण सिविल सेवा परीक्षा में इंटरव्यू तक पहुँचने वाले छात्र PCS में आसानी से सफल हो जाते थे, लेकिन अब उन्हें यूपी स्पेशल की अलग से तैयारी करनी होगी। सिविल सेवा में इंटरव्यू तक पहुँचने वाले छात्र PCS मेंस के लिए यूपी स्पेशल की तैयारी की अपेक्षा सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी को ज्यादा महत्व देंगे। इसीलिए PCS में ऐसे छात्रों की संख्या कम होगी, जिसका सीधा फायदा उन परीक्षार्थियों को होगा जो सिर्फ PCS की ही तैयारी करते हैं। सिविल सेवा कोच नवीन पंकज का मानना है कि आईएएस PCS का पैटर्न लगभग एक समान होने से दूसरे राज्यों के प्रतियोगी छात्रों की सफलता का ग्राफ अपेक्षाकृत बढ़ गया है। PCS के पिछले परिणामों को देखें तो टॉप हंड्रेड में न केवल हरियाणा, दिल्ली आदि राज्यों की प्रतियोगी की संख्या बढ़ी है, बल्कि वो टॉप भी करने लगे हैं। लेकिन यूपी स्पेशल होने से अब इस पर लगाम लगेगी, क्योंकि दूसरे राज्यों के प्रतियोगी छात्रों की तुलना में यूपी के प्रतियोगी अपने राज्य को बेहतर समझते हैं, इसीलिए इनकी तैयारी बेहतर होगी। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे का मानना है कि इस बदलाव का सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि इससे स्केलिंग मॉडरेशन से निजात मिल जाएगी। स्केलिंग में ज्यादा नंबर पाने वालों को कम और कम पाने वालों को ज्यादा होने का सांप सीढ़ी का जो खेल चलता है, उसकी वजह से प्रतियोगी असफल होने के बाद मायूस रहते थे। उन्हें ऐसा लगता था कि उनके असफलता के पीछे की वजह स्केलिंग या मॉडरेशन है। अब परिणाम पहले की तुलना में ज्यादा फेयर होगा। यूपी स्पेशल आने से प्रशासनिक सेवा में भी सुधार होगा। सिविल सेवा कोच नवीन पंकज कहते हैं कि इस बदलाव के बाद एसडीएम, डिप्टी एसपी या PCS के किसी अन्य पद पर चयनित होने वाले अभ्यर्थियों में प्रदेश के प्रति समझ और बेहतर होगी, जिसका फायदा उन्हें योजनाओं के क्रियान्वयन के साथ ही कानून व्यवस्था और राजस्व की स्थिति बेहतर करने में मिलेगा। चलिए अब जानते हैं कि ढाई दशक में PCS में क्या-क्या बदलाव हुए हैं। 1990 में शुरू हुई प्री परीक्षा, उन्नीस सौ छियानवे में स्केलिंग लागू, 2002 में PCS मेंस जीएस का दूसरा पेपर ऑब्जेक्टिव हुआ, 2003 में प्री और मेंस के पेपर में यूपी विशेष शामिल किया गया, 2005 में मेंस जीएस के दोनों प्रश्न ऑब्जेक्टिव हुए, 2012 में सी सेट की व्यवस्था हुई, 2015 में प्री में सी सेट को क्वालिफाइंग किया गया, 2018 में दो के स्थान पर एक विषय और जीएस के चार सब्जेक्टिव पेपर, 2018 में इंटरव्यू का अंक 200 के बजाय 100 किया गया।
2019 में मेंस के लिए सफल छात्रों की संख्या 18 से 13 गुनी। 2019 में इंटरव्यू के लिए सफल छात्र तीन के बजाय दो गुना। 2019 में मेंस से रक्षा अध्ययन सहित पाँच विषय हटा दिए गए। 2021 में मेंस के लिए सफल छात्रों की संख्या 13 से 15 गुना की गई। 2021 में इंटरव्यू के लिए सफल छात्रों की संख्या दो से तीन गुना हुई।